हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, स्कूल कॉलेज का टाइम हमारी ज़िंदगी का सबसे बढ़िया टाइम हुआ करता था। कोई टेंशन नहीं और पढ़ाई के साथ होती थी फुल ऑन मस्ती। कई बार तो हम मस्ती अपने टीचर या प्रोफेसर के साथ भी कर लेते थे। कई बार हमने अपने दोस्तों के साथ साथ टीचर के ऊपर भी प्रैंक किए हैं। आपने भी यकीनन किया होगा। आपने भी स्कूल कॉलेज में कई दफ़ा अपने टीचर को जानबूझकर परेशान किया ही होगा। दोस्तों, ये रिश्ता ही कुछ अलग है। हम अपने टीचर की इज्जत भी करते हैं तो वहीं उनके साथ मस्ती भी कई बार हो जाती है। दोस्तों, आज के हम अपने इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं स्टूडेंट्स के द्वारा किए गए अब तक के पांच सबसे बेहतरीन प्रैंक्स को, जिसे देखने के बाद आप हंस हंस के लोटपोट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, एक बार फिर से रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को बनाने में बड़ी मेहनत लगी है, तो कृपया इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नंबर वन, दोस्तों ये पहली क्लिप है अमेरिका के एक स्कूल की, जहां के बच्चे अपने साइंस टीचर से बहुत नाराज थे क्योंकि वो बात बात पे गुस्सा हो जाते थे। कई बार होता है दोस्तों कि कई टीचर बड़े गुस्सैल होते हैं, वहीं कई बड़े शांत नेचर के भी होते हैं। लेकिन यहाँ देखिए कि कैसे बच्चों ने अपने साइंस टीचर के साथ मस्ती की है। दोस्तों, बच्चों को पता था कि इनके सर किस कॉरिडोर से आते हैं और बच्चों ने हर कॉरिडोर पे चिपकने वाली रस्सी लगा रखी थी। ये बात टीचर को भी पता थी और वो आगे चल रहे हैं, पीछे बहुत सारी टेप उनमें चिपकती जा रही है, लेकिन ये फिर भी रुकने वाले कहाँ थे। ये देखिए बिंदास चले जा रहे हैं। दोस्तों, जब तक ये क्लासरूम तक पहुंचते तब तक तो मामला इतना बढ़ गया था कि इनके हाथ पैर हर जगह से टेप लिपटे नजर आ रहे थे। दोस्तों, आप देखिए इस टीचर का गुस्सा। जब इनसे किसी ने पूछा कि क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, ये भड़क गए। ये इतने गुस्से में आ गए कि इन्होंने कहा कि मैं अपना काम खुद करता हूँ और मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इसके बाद इन्होंने अपने बैग से कुछ निकाला और सारे टेप काट दिए। लेकिन जो सबसे मज़ेदार बात इन्होंने कही वो ये कि ये इसका बदला क्लास में लेंगे और ये इन्होंने कॉरिडोर से चिल्ला कर कह दी। दोस्तों, चाहे जो भी कहिए, लेकिन ये प्रैंक बच्चों ने कमाल का किया था। ज़रा सुनिए ना, गुस्से में टीचर ने कैसे धमकाया बच्चों को।
Hallway. I have to make multiple trips down to the office. I'm not dealing with this crap. Go somewhere else.
वैसे इनको बच्चों को डराना नहीं चाहिए, कई बार बड़ी बड़ी शहरों में छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी अपने स्कूल लाइफ में इस तरह की कोई हरकत की है? की है तो ज़रूर बताइए कमेंट करके। नंबर टू, दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं आज का दूसरा प्रैंक, जिसे देखने के बाद आप शायद दिन भर अपनी हंसी रोक ही नहीं पाओगे। दोस्तों, ये देखो, यहाँ कनाडा के कॉलेज के प्रोफेसर पढ़ाने के लिए क्लास में आए हैं। सब कुछ ठीक है, सब नॉर्मल है, लेकिन जैसे ही इस टीचर ने ब्लैक बोर्ड पे लिखना शुरू किया, उसके बाद जो हुआ वो शायद आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा। दोस्तों, ये देखिए ब्लैक बोर्ड के ऊपर क्या बना है। आप बोलिए मत कुछ, आप बस चुपचाप देखते जाइए। वैसे दोस्तों, हमने भी बहुत मस्ती की है। वैसे दोस्तों, करने को तो मस्ती हम सबने की है कॉलेज में, लेकिन ये नेक्स्ट लेवल चीज़ है। यहाँ बच्चों ने ब्लैक बोर्ड पे कुछ बनाया है। अब इसका मतलब क्या है ये मुझे नहीं पता। ये टीचर को क्या बताना चाहते हैं, क्या समझाना चाहते हैं, क्या दिखाना चाहते हैं, वो तो बच्चे जाने। आखिर क्या कारण था कि प्रोफेसर के साथ ये बदतमीजी करनी पड़ी इनको। बच्चे टीचर पे हंस रहे हैं, इनफैक्ट लड़के लड़कियां सब हंस रहे हैं टीचर के ऊपर। ये कमाल का प्रैंक है दोस्तों। हालांकि जैसे ही टीचर को इसका पता चला, उन्होंने ब्लैक बोर्ड को थोड़ा सा बदलने की कोशिश की, लेकिन यहाँ जो दूसरा ब्लैक बोर्ड है वहाँ भी वही कहानी थी। इसे देखकर ऐसा लगता है कि बच्चे आज कुछ अलग ही मूड में थे। इस प्रैंक में कोई एक बच्चा दो बच्चे नहीं, बल्कि पूरी क्लास शामिल है।
ये देखिए ना कैसे सभी बच्चे हंस रहे हैं। वैसे ज़्यादा बदतमीज़ी नहीं करनी चाहिए आपको अपने प्रोफेसर के साथ। मेरे ख्याल से प्रैंक भी एक हद में हो तो अच्छा होता है। कोई आपको पढ़ाने आ रहा है और आप उसके साथ इस तरह की बदतमीज़ी कर रहे हो तो थोड़ी गलत बात है यार। आपको नहीं लगता कि ये मजाक टीचर के साथ कुछ ज़्यादा ही हो गया? दोस्तों आप देखिए कि अंत में ये टीचर कैसे गुस्से में क्लास से चले गए, लेकिन ये बच्चे कहाँ मानने वाले थे। टीचर के जाने के बाद भी हंसे जा रहे थे। दोस्तों आपको क्या लगता है ये प्रैंक करना टीचर के ऊपर ठीक था या गलत था? कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। नंबर थ्री, दोस्तों अब हम आपको एक और ऐसा प्रैंक दिखाने जा रहे हैं जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे और यकीन मानिए कुछ शरारती बच्चों की वजह से कंप्यूटर टीचर की तो जान जाते जाते बच गई। लेकिन दोस्तों ये प्रैंक मेरा फेवरेट है। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि कुछ बच्चे कंप्यूटर की क्लास ले रहे हैं। ऐसा लग रहा है मानो टीचर आज गुस्से में है क्योंकि क्लास पूरी तरह से शांत है। दोस्तों ये क्लासरूम है जर्मनी का। यहाँ देखिए एक शरारती बच्चा जिसके दिमाग में एक बहुत ही खुराफाती आइडिया आया है और वो आइडिया ये कि सबसे पहले असली कीबोर्ड की जगह एक नकली कीबोर्ड लगाने की कोशिश कर रहा है। ये बहुत ही सावधानी से अपने काम को अंजाम देने की पूरी कोशिश कर रहा है। जैसे ही इसने देखा कि कोई टीचर इधर नहीं देख रहा, इसने नकली बॉडी जो कि डमी कंप्यूटर है उसे ओरिजिनल के साथ रिप्लेस कर दिया। दोस्तों ये सारी चीज़ें हो गई हैं, लेकिन टीचर को कुछ नहीं पता चला कि अब क्या होना है। होता ये है कि बच्चा क्लास में जोर जोर से चिल्लाने लगता है और कंप्यूटर की ऐसी तैसी करने की बात करने लगता है। कंप्यूटर को ये दीवार पे दे मारता है। उसके बाद बच्चे ने अपना गुस्सा कीबोर्ड पे निकाला, कीबोर्ड को तोड़ दिया। ये देखकर तो कोई भी टीचर सदमे में चला जाएगा और यही यहाँ भी हुआ है। ये देखिए कैसे टीचर भागते हुए आए हैं, गुस्से में बोल रहे हैं कि get out of my class. जी हाँ बिल्कुल सही बात है, टीचर की तो यकीनन अंदर से जान ही निकल गई होगी। हालांकि गुस्सा टीचर का तब था जब उन्हें ये नहीं पता था कि बच्चों ने उनके ऊपर प्रैंक किया है। लेकिन दोस्तों वाकई में बहुत इनोवेटिव प्रैंक था अपने कंप्यूटर टीचर के ऊपर। दोस्तों आप बने रहिए हमारे साथ क्योंकि आगे हम आपको दिखाने वाले हैं एक और मज़ेदार प्रैंक। नंबर फोर, दोस्तों अब ज़रा इस प्रैंक को ही देख लीजिए। ये नज़ारा भी अमेरिका के कॉलेज का ही है। यहाँ प्रोफेसर कुछ स्टूडेंट्स को समझा रहे हैं। मेरे ख्याल से ऐसा लग रहा है कि कोई एग्जाम है क्योंकि ब्लैक बोर्ड पे कुछ डेट्स लिखे हुए हैं। दोस्तों बात जब एग्जाम की हो तो सभी टेंशन में रहते हैं। आपको बता दूं कई बार तो आपसे ज़्यादा टेंशन में आपके टीचर होते हैं। उन्हें लगता है कि जो मेहनत उन्होंने आपके साथ की है वो सफल हो भी पाएगी या नहीं। यहाँ भी ये प्रोफेसर अपने बच्चों को यही समझा रहे हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि समझाते समझाते जैसे ही अपने चेयर पे बैठते हैं तभी कुछ अलग ही हो जाता है। ओहो हो, वाकई में कोई भी हंस पड़े। जैसे ही ये चेयर पे बैठते हैं अचानक एक आवाज़ आती है। प्रोफेसर भी भौंचक के रह जाते हैं कि ये हुआ क्या, लेकिन बाद में कुछ सेकंड्स के बाद पता चलता है कि सब नॉर्मल है। ये अपनी कुर्सी चेक करते हैं और खूब हंसते हैं। दोस्तों ऐसा लगता है कि ये प्रोफेसर भी बिंदास हैं। देखिए ना कैसे इन पे पूरा प्रैंक हुआ है और ये हंसते जा रहे हैं, कैसे मस्ती कर रहे हैं। पूरी क्लास भी साथ में हंसने लगी है। जैसे इनको पता चलता है कि किसने प्रैंक इनके ऊपर किया था, ये उससे हाथ मिलाते हैं। क्या बात है, एग्जाम से पहले ऐसा माहौल ही होना चाहिए क्लास का। काश हमें भी नसीब हुए होते इतने कूल प्रोफेसर्स अपने टाइम पे, मज़ा ही आ जाता।
Okay, you need to separate.
What the heck was that? Somebody senior pranked you.
Number five, दोस्तों ये प्रैंक इंग्लैंड के बच्चों ने अपने टीचर के साथ किया था। दोस्तों कई बार आपने नोटिस किया होगा कि कई टीचर बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी फ्रेंडली नहीं होते और ऐसा ही कुछ हमें इस क्लास में भी देखने को मिला। दोस्तों ये टीचर क्लास में कुछ नया इनोवेशन लाना चाहते थे, ये बच्चों को एक नए तरीके से पढ़ाना चाहते थे, लेकिन बेचारे कंफ्यूज थे कि कैसे ये क्लास लेंगे। दोस्तों इस क्लास के बच्चे भी बहुत शरारती थे, इन्हें पता चल गया कि अपने टीचर को कैसे परेशान करना है। दोस्तों बच्चों ने क्लासरूम में पड़े स्पीकर को ब्लूटूथ से कनेक्ट कर दिया। इसके बाद जब टीचर क्लास ले रहे थे, अचानक बच्चों ने स्पीकर पे गाना प्ले कर दिया। अब होना क्या था, ये देख पूरी क्लास हंसने लगी। दोस्तों सबसे मज़ेदार बात तो ये हुई कि टीचर को लगा कि ये गलती उनसे हुई है और उन्होंने शायद कोई गलत वायर कनेक्ट कर दिया है। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरी की पूरी क्लास जोर जोर से हंसने लगी और ये टीचर बच्चों से कहते रहे कि लगता है मैंने कोई गलत वायर कनेक्ट कर दी है। कई बार हो जाता है दोस्तों, आपके टीचर खुद भी कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन इस क्लास की अच्छी बात यह रही कि बच्चे भी अपने भोले भाले टीचर से बहुत प्यार करते थे और इन्होंने बाद में टीचर को बता दिया कि यह हरकत उन्होंने की थी। नंबर सिक्स, दोस्तों अब हम आपको अंत में एक और फनी प्रैंक दिखा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे देखकर भी आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे। दोस्तों ये नज़ारा भी इंग्लैंड का ही है। यहाँ प्रोफेसर आते हैं अपनी क्लास में पढ़ाने के लिए, लेकिन ये देखिए ब्लैक बोर्ड पे क्या बना होता है। जी हाँ, सही पहचाना आपने, ये किसी ट्री की तरह नजर आ रही है, फ्लावर ट्री की तरह। लेकिन दोस्तों इस क्लास के बच्चे इतने बदमाश थे कि इन्होंने पेड़ की पेंटिंग ऐसी बनाई कि जैसे ही टीचर ने बोर्ड को साफ करना शुरू किया, सामने कुछ और ही आ गया। ये देखिए सबके सामने ये क्या नज़र आ रहा है। यह देखकर टीचर भी सकपका गए। ये फटाफट इसे बोर्ड से हटाना चाह रहे थे, लेकिन वो हो नहीं पा रहा था। आपको बता दें कि बच्चों ने ये डिज़ाइन परमानेंट मार्कर से तैयार कर दी थी। अब बेचारे इसे कैसे मिटाते। इतने में पूरी क्लास अब जोर जोर से हंसने लग गई। टीचर भी क्या कर सकते थे, वो भी हंसने लगे। लेकिन दोस्तों ये गलत बात है, टीचर के साथ हंसी मजाक ठीक है, लेकिन एक दायरे में है कि नहीं दोस्तों? क्योंकि चाहे कुछ भी हो, आपके टीचर आपके माता पिता से कम नहीं होते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस तरह की घटना हमारे देश में नहीं होती है। खैर आपने ये वीडियो अब देख ली है और इसके बाद अब हम जिम्मेदार नहीं हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए दे सकते हैं, आपके कमेंट्स का हमें इंतजार रहता है। साथ ही दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट ये नेक काम कर लीजिए।